हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए टू मीटर फैब्रिक में से सिंपल प्लाजो और top लेकर आए हैं। तो सबसे पहले हम आपको top की कटिंग करना बताएँगे। तो हमें top के लिए फैब्रिक को फुल लेयर में फोल्ड करना है। तो हम फैब्रिक को पहले एक बार अर्ज में फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पे हमने फैब्रिक को एक बार फोल्ड किया है। अब हम फैब्रिक को दोबारा से फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पे हमने फैब्रिक को फुल लेयर में फोल्ड किया है। top हम 24 इंच की तैयार करेंगे। तो पहला मार्क हमने 24 इंच पर किया है और 2 इंच फैब्रिक यहाँ पे हमने फोल्ड करने के लिए और सिलाई के लिए ऐड की है। तो सेकंड मार्क हमने 26 इंच पर किया है। अब एक्स्ट्रा फैब्रिक को आप कट कर लें। ये बंद साइड है फैब्रिक की और ये खुली साइड है। बंद साइड की तरफ हम इंची टेप को रखेंगे
और शोल्डर की ड्राफ्टिंग करेंगे। जैसे कि शोल्डर है ट्वेल्व इंच तो हाफ हुआ six inch. One inch shoulder हम अधिक ऐड करेंगे तो हम शोल्डर सेवन इंच रख रहे हैं, क्योंकि हम ये नाइट top बना रहे हैं, इसलिए शोल्डर हम अधिक ऐड कर रहे हैं।
और अब हम आर्म होल्स की लेंथ रखेंगे। आर्म होल्स की लेंथ हम सेवन इंच ले रहे हैं। सेवन इंच तक लाइन ड्रॉ करनी है और इस लाइन को हम बाहर की तरफ ड्रॉ करेंगे। अब हमें चौड़ाई का फोर्थ भाग लेना है। जैसे कि चौड़ाई है थर्टी टू इंच, फोर्थ हुआ एट इंच, तो एक इंच फैब्रिक हम इसमें अधिक ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हम नाइन इंच पे मार्क करेंगे और वन इंच फैब्रिक मार्जिन के लिए ऐड की है। कमर की ड्राफ्टिंग आर्म होल से हम सेवन इंच पर करेंगे। तो यहाँ पे हम सेवन इंच पे मार्क करेंगे। और जैसे कि कमर साइज़ जो भी हो, हम चौड़ाई के अकॉर्डिंग कमर साइज़ रखेंगे। चौड़ाई हमने नाइन इंच ली है तो यहाँ पे हम एट एंड हाफ इंच भी मार्क करेंगे। हाफ इंच ही कम रखते हैं चौड़ाई से कमर top पीस, top की ड्राफ्टिंग करते टाइम। और अब हमें लाइन ड्रॉ करनी है जो मार्क हमने किए हैं। अब रखेंगे हम बॉटम पार्ट। बॉटम पार्ट भी हम चौड़ाई के अकॉर्डिंग रखेंगे। चौड़ाई हमने यहाँ पे नाइन इंच ली है तो बॉटम पार्ट हम नाइन एंड हाफ इंच रखेंगे। और यहाँ पे हम वन इंच फैब्रिक सिलाई के लिए ऐड करेंगे। और मार्क करने के बाद अब हमें लाइन ड्रॉ करनी है ऐसे।
आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग के लिए कोने पर हम डेढ़ इंच तक, वन एंड हाफ़ इंच तक ऐसे तिरछी लाइन ड्रॉ करेंगे और गोलाई करेंगे। ये हमारे बैक आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग होती है। फ्रंट आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग के लिए जो लाइन अभी हमने ड्रॉ की है, हाफ़ इंच की दूरी पर दूसरी लाइन ड्रॉ करेंगे और ऊपर की तरफ़ हम इसी लाइन से इसे मिलाएँगे। ये हमारे फ्रंट आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग है। अब वन साइड की तरफ़ इंची टेप को रखेंगे और गले की चौड़ाई हम थ्री इंच रखेंगे। थ्री इंच पे मार्क करना है, लेंथ हम थ्री इंच ही रखेंगे। तो थ्री इंच तक हमें लाइन ड्रॉ करनी है, ऐसे बॉक्स बनाना है और वन इंच पर हमें गोलाई करनी है। बैक और फ्रंट गले हम बराबर बनाएँगे, इसलिए हमने साथ में ही ड्राफ्टिंग की है। और शोल्डर हम हाफ़ इंच डाउन करेंगे तो तिरछी लाइन ड्रॉ करेंगे। गले से आर्म होल्स की तरफ़ ड्राफ्टिंग हो गई है, कटिंग करेंगे। दोनों गले हम साथ में ही कट करेंगे, फिर शोल्डर की तरफ़ से, फिर बैक आर्म होल्स की तरफ़ से और फिर हम इसी साइड से कट करेंगे। अब हमें एक पीस अलग करना है जो हमारा बैक पीस रहेगा। फ्रंट पीस को हमें अच्छे से फोल्ड करना है और यहाँ पे हमें फ्रंट आर्म होल्स की कटिंग करनी है। तो top पीस की कटिंग हमारी कंप्लीट हो गई है। एक बार हम आपको इसे रख के दिखा रहे हैं, देख लीजिए। और इसके बाद हम सिंपल प्लाजो की कटिंग करना बताएँगे।
सिंपल प्लाजो की ड्राफ्टिंग के लिए सबसे पहले मैंने फैब्रिक को एक बार फोल्ड किया है। यहाँ पे मैंने फैब्रिक को चौड़ाई में फोल्ड किया है एक बार, और अब हम इसे अर्ज की तरफ से फोल्ड करेंगे। तो अर्ज की तरफ से हम इसे मेजरमेंट के अकॉर्डिंग फोल्ड कर रहे हैं। 15 इंच तक फोल्ड किया है और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है यहाँ से आप इसे कट कर लें। तो प्लाजो के लिए मैंने फैब्रिक को कट कर लिया है और जो ये बची हुई फैब्रिक है इसे हम बेल्ट में ऐड करेंगे और बॉटम पार्ट पर भी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे जो हमारी फैब्रिक की लेंथ है ये हमारी थर्टी सेवन इंच आ रही है और ये पीस हमारे सिल के तैयार थर्टी सिक्स इंच के होंगे। टू इंच की हम इसमें बेल्ट ऐड करेंगे तो ये हमारे थर्टी एट इंच की होगी और वन इंच फैब्रिक हम बॉटम पार्ट पे ऐड करेंगे अलग से। तो ये जो प्लाजो है हमारी वो थर्टी नाइन इंच की तैयार होगी। वन साइड की तरफ हम इंची टेप को रखेंगे, जो भी हिप मेजरमेंट हो आपको उसका थर्ड भाग लेना है। हिप मेजरमेंट है थर्टी सिक्स इंच तो थर्ड हुआ ट्वेल्व इंच। तो यहाँ पे मैंने ट्वेल्व इंच पे मार्क किया है। आसन की लेंथ भी हम हिप मेजरमेंट के अकॉर्डिंग ही रखेंगे। ट्वेल्व इंच ट्वेल्व इंच तक हमें ऐसे लाइन ड्रॉ करनी है और इस लाइन को हम बाहर की तरफ़ ड्रॉ करेंगे और जो हम ये गोलाई करेंगे, ये गोलाई हम टू एंड हाफ़ इंच तक रखेंगे क्योंकि हम ये मीडियम साइज़ की प्लाजो बना रहे हैं। यदि फुल साइज़ की बनाएँ तो साढ़े तीन इंच तक रख सकती हैं और डेढ़ इंच पर हमें ऐसे गोलाई करनी है। कोने पर डेढ़ इंच तक हम तिरछी लाइन ड्रॉ करेंगे और इस तरह से हम गोलाई करेंगे। अब हम बॉटम पार्ट रखेंगे। तो बॉटम पार्ट आप, आप अपने अकॉर्डिंग रख सकती हैं, जितने भी आप रखना चाहती हैं। तो बॉटम पार्ट मैं यहाँ पे टेन इंच रखूँगी। तो पहले आप टेन इंच पे मार्क करें और वन इंच फैब्रिक मार्जिन के लिए ऐड करें। मार्क करने के बाद फिर हम लाइन ड्रॉ करेंगे। पहले मार्जिन वाली लाइन ड्रॉ करेंगे, फिर हमें सिलाई वाली लाइन ड्रॉ करनी है।
जैसे मैंने ये सिंपल प्लाजो की ड्राफ्टिंग की है, इस मेथड से आप हर साइज़ की प्लाजो की ड्राफ्टिंग और कटिंग कर सकती हैं। फिर भी आपको समझने में कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकती हैं। ड्राफ्टिंग हो गई है, अब मैं कटिंग कर रही हूँ।
तो पहले हम आसन की तरफ़ से इसे कट करेंगे और फिर हम इसे साइड से कट करेंगे। तो यहाँ पे हमने आसन की तरफ़ से भी इसे कट कर लिया है, साइड से भी हमने इसे कट कर लिया है। और जो फ्रंट आसन रहेंगे वो बैक आसन से हम कम रखते हैं। तो डेढ़ इंच पे मार्क करेंगे, वन साइड की तरफ़ हम तिरछी लाइन ड्रॉ करेंगे। टू पीस ऊपर की तरफ़ हमें करने हैं और आसन की हमें कटिंग कर लेनी है। टू पीस ध्यान रखें, टू पीस ही कट करेंगे और जो ये बैक पीस है इन्हें हम ऐसे कट कर लेंगे क्योंकि बंद फैब्रिक है ये ऊपर की तरफ़ की, तो हमने ये दोनों पीस अलग कर लिए हैं।
कटिंग हमारी कंप्लीट हो गई है। जल्दी ही मैं सिलाई की वीडियो भी अपलोड करूँगी। यदि फ्रेंड्स आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।